नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pawan mishra। PkHindiGyanBook video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने ब्लॉग या वेबसाइट के लिए बहुत ही सस्ते दामों में .com domain purchase कर सकते हैं, वो भी Godaddy से। जी हाँ दोस्तों, मैं आज इसी के बारे में आपसे बात करने वाला हूँ और मैं आज एक डोमेन अपने लिए परचेस करके भी आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप Godaddy से अपने लिए एक Domain purchase कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप अपने लिए एक फ्री की Domain purchase करना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो इस चैनल पर अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप ऊपर I card पर भी क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जो रेंज आपको बताने वाला हूं डोमेन का, वो है दोस्तों 121 रुपये। और दोस्तों इससे भी सस्ते में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Domain purchase करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सिंपली क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। और दोस्तों अगर आप अपने लिए एक वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं, डिजाइन कर रहे हैं वापकी डॉट कॉम या फिर वी एम वाप डॉट कॉम, तो आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं P K code dot वापजिम डॉट कॉम। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से आप बहुत ही अच्छे न्यू स्टाइलिश कोड डाउनलोड करके अपनी वेबसाइट को ईजिली डिजाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं एक यहाँ पर न्यू टैब ले लेता हूँ और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है godaddy dot com. यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से टाइप करके सर्च कर लेना है। तो दोस्तों मैं जो भी डोमेन यहाँ पर परचेज करना चाहता हूँ वो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। देखिए मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप का जो है लिंक के लिए मैं एक ब्लॉग क्रिएट कर रहा हूँ, तो इसीलिए मैं यहाँ पर ये वाली जो है डोमेन सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए जो .com domain है ये यहाँ पर जो है अवेलेबल नहीं है। तो मैं यहाँ पर कोई दूसरा यहाँ पर dot WhatsApp dash group link dot com ये वाली मैं यहाँ पर परचेस करके आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों अभी मैं यहाँ पर ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर जो भी आपको परचेस करना है उसके नीचे आपको ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर एडेड ये हो चुका है। तो अब यहाँ पर आपको ये जो ग्रीन कलर में ये जो पट्टी दिखाई दे रही है कंटिन्यू टू कार्ट, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर मैं थोड़ा वेट कर लेता हूँ दोस्तों। इसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा पेज यहाँ पर ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर के आना है। तो यहाँ पर सिलेक्ट प्लान प्राइवेसी प्रोटेक्शन, तो हमें इसे भी नहीं चाहिए। और यहाँ पर प्राइवेसी एंड बिजनेस प्रोटेक्शन, इसे भी हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पर नो thanks पर आपको चेक मार्क कर देना है। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर कंटिन्यू विथ this options पर क्लिक कर देना है ग्रीन वाली पट्टी पर। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये यहाँ पर टू ईयर्स सिलेक्ट है, तो मैं यहाँ पर वो वन ईयर्स जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों अलेवन पॉइंट नाइन्टी नाइन डॉलर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों अब यहाँ पर अगर आप इसे जो है इंडियन रुपीज में इसे कन्वर्ट करना चाहते हैं, सबसे पहले मैं आपको एक प्रोमो कोड दे रहा हूँ, उसे आपको यहाँ पर डालना है। दोस्तों ये जो दिखाई दे रहा है ये प्रोमो कोड, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। देखिए मैंने क्लिक किया, तो चलिए मैं यहाँ पर वो प्रोमो कोड यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर एक प्रोमो कोड जो है ऐड कर दिया है। अब सिंपली आपको देख मैं दिखा देता हूँ, इसे जूम करके आपको ये कोड यहाँ पर प्रोमो कोड में डाल देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है। देखिए मैंने अप्लाई कर दिया तो ये अप्लाइड यहाँ पर लिख करके आ रहा है और यहाँ पर देखिए टू डॉलर दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पर टू पॉइंट एटीन डॉलर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इसे मैं अभी कल ही जो है ट्राई कर रहा था, तो यहाँ पर ये वन पॉइंट सेवनटीन डॉलर यहाँ पर दिखाई दे रहा था टोटल, पर यहाँ पर पता नहीं क्यों इस तरह से दिखाई दे रहा है। हो सकता है आप करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर पीसी से तो ये हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको इसे जो है एक वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपये में परचेस करने के लिए आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर यूएसडी सिलेक्ट है डॉलर, तो यहाँ पर आपको कर देना है, इस पर क्लिक कर लेना है एरो के आइकन पर और यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आपको सिलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, मैं यहाँ पर आईएनआर सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस वाले पर क्लिक कर देता हूं। अभी मैं आपको दिखा देता हूं कि ये कितने में पड़ रहा है। तो दोस्तों जब मैं प्रोमो कोड अप्लाई नहीं कर रहा हूं तब ये देखिए टोटल यहां पर पड़ रहा है एट हंड्रेड अलेवन रुपये का। तो हम यहां पर प्रोमो कोड अप्लाई कर देते हैं दोबारा से और यहां पर अप्लाई पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर ये अप्लाई हो चुका है। अब देखते हैं ये कितने का पड़ रहा है। देखिए वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपये में ये टोटल पड़ रहा है। तो आप इस तरह से इसे परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो प्रोमो कोड है ये केवल जो है न्यू क्रिएटर्स के लिए है, जो, जो न्यू अकाउंट क्रिएट करेंगे उन्हीं के लिए है दोस्तों। और अगर आप पहले से आपका अकाउंट है, आपने Domain purchase किया है, तो आपको ये जो है प्रोमो कोड काम नहीं करेगा। तो दोस्तों हमें यहाँ पर डॉट कॉम Domain purchase नहीं करना है। मैं यहाँ पर ये डॉट एक्स वाई जेड ये वाली डोमेन मैं परचेस करना चाहता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ से इसे रिमूव कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ सबसे पहले। तो आपको दोस्तों इस तरह से परचेस कर लेना है, जो कि वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपये में आप dot com domain easily purchase कर सकते हैं। वैसे दोस्तों ये जो है एट हंड्रेड अलेवन रुपये की पड़ रही है, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ सबसे पहले।
यहाँ से मैंने बैक कर लिया है और अब मैं फिर से बैक कर लेता हूँ। अब दोस्तों मैं यहाँ पर जो है सर्च कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर आ गया है नीचे शायद, यहाँ पर देखिए WhatsApp group link dot X Y Z, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। ये दोस्तों सिक्सटी नाइन रुपये में हमें पड़ रहा है, इसीलिए मैं इसे परचेस कर रहा हूँ। दोस्तों जो मैं प्रोमो कोड आपको दे रहा हूँ वो आज की डेट में वर्क कर रहा है। आज का डेट है जो है सत्ताईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस। तो आप अगर आपके दो तीन महीने बाद इसे ट्राई करते हैं तो हो सकता है वर्क नहीं करेगा। तो दोस्तों अभी अगर आप अभी जल्द ही आप वीडियो देख रहे हैं तो ये कोड जो है वर्क करेगा। तो दोस्तों अब चलिए हमें जो डोमेन यहाँ पर परचेस करना है वो ये वाली है दोस्तों WhatsApp group link dot X Y Z. दोस्तों मैं .com domain ही परचेस करना चाहता था, पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे लिए अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर WhatsApp group link dot X Y Z मैं इसी को परचेस करना चाहता हूँ। तो दोस्तों ये है जो है सिक्सटी नाइन रुपये में, तो मैं यहाँ पर ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जब आप ऐड टू कार्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर ये जो कंटिन्यू टू कार्ट पर क्लिक कर देना है ग्रीन कलर की पट्टी पर। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है, तो ये कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाता है। वही वाले ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देंगे, सिलेक्ट प्लान, प्राइवेसी प्रोटेक्शन और प्राइवेसी एंड बिजनेस प्रोटेक्शन। तो अगर आपको इन्हें चाहिए तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो नो thanks पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों मैं यहाँ पर नीचे आ जाता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं कंटिन्यू विथ this options पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ पर ये वाली जो डोमेन है वो यहाँ पर जो है सिलेक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों टू इयर्स सिलेक्ट है, तो मैं यहाँ पर वन ईयर सिलेक्ट कर देता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने वन ईयर सिलेक्ट किया तो यहाँ पर सिक्सटी नाइन का ये पड़ रहा है। तो अब हम यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो इसका टैक्स और फीस है जो इसका, तो ये है ट्वेल्व रुपीज़, तो इसे मिला करके यहाँ पर हो जाता है एटी वन रुपये। तो मैं यहाँ पर इसे अब परचेस करने के लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, अगर आपका ऑलरेडी जो है अकाउंट है तो आप यहाँ से साइन इन कर सकते हैं, नहीं तो आपको क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं क्रिएट अकाउंट कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना है तो आप कंटिन्यू विथ फेसबुक से भी कर सकते हैं, पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप अपने ईमेल अकाउंट से यहाँ पर जो है रजिस्टर करें। तो यहाँ पर मैं अपना जो है ईमेल आपको एक यहाँ पर ऐड कर देना है और यहाँ पर एक यूजर नाम सेकंड वाले बॉक्स में और लास्ट वाले बॉक्स में आपको एक अपना जो है पासवर्ड सिलेक्ट कर लेना है और जो लास्ट वाला बॉक्स है सपोर्ट पिन, यहाँ पर फोर अंक का एक सपोर्ट पिन ऐड कर देना है जिसे आपको याद रखना है। तो चलिए मैं ये सारी डिटेल्स जो है मैं फिल कर लेता हूँ।
तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सभी चीज़ें फिलअप कर दिया है। तो दोस्तों सिक्योरिटी के लिहाज से मैंने इसे ब्लर कर दिया है तो आपको दिखाई नहीं देता होगा। अब सिंपली आपको क्रिएट अकाउंट पर इस वाले पर क्लिक कर देना है जो यहाँ पर ये वाली है ग्रीन कलर की पट्टी। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो ये हमारा जो अकाउंट है ये अभी क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लोडिंग हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से जब पेज ओपन हो जाएगा तो अब यहाँ पर दोस्तों बाकी का आपको डिटेल्स फ्लिप करना है। तो चलिए दोस्तों मैं जल्दी से यहाँ पर सारा चीज़ें फ्लिप कर लेता हूँ। सबसे पहले आपको कंट्री सिलेक्ट कर लेना है, फिर अपना फर्स्ट नाम, लास्ट नाम और अपना फ़ोन नंबर दोस्तों। इसके बाद दोस्तों एड्रेस आपको डालना है, फिर ऐड एड्रेस लाइन, यहाँ पर पोस्टल कोड और यहाँ पर दोस्तों रीजन आप टाइप कर सकते हैं, सिटी और ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर टाइप कर सकते हैं और टैक्स आईडी यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों आपको सेव पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं सभी चीज़ें यहाँ पर फ्लिप कर लेता हूँ सबसे पहले, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट प्रोसेस। तो दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ें फ्लिप कर दिया है हमने, मैंने इसे ब्लर कर दिया। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों सेव करने के बाद कुछ इस तरह से जो है पेमेंट मेथड का ऑप्शंस यहाँ पर आ जाता है। तो आपको जो भी सिलेक्ट करना है दोस्तों वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं किसके ज़रिए आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर दोस्तों डेबिट कार्ड के ज़रिए करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो डेबिट कार्ड सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों कंप्लीट परचेस पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर लोडिंग ले रहा है, थोड़ा हमें वेट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर ऑर्डर नंबर हमारा दिखाया गया है। तो इसके बाद मैं यहाँ पर ब्लर कर देता हूँ और नीचे स्क्रॉल करके आता हूँ। यहाँ पर डेबिट कार्ड के प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है और फिर सिलेक्ट डेबिट कार्ड पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरा दोस्तों यहाँ पर तो मैं यहाँ पर दोस्तों रुपए डेबिट कार्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर जो है कार्ड नंबर वगैरह डालना है, तो ये मैं थोड़ा स्किप कर रहा हूँ दोस्तों। आपको करना क्या होगा, सभी चीज़ें यहाँ पर फ्लिप करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा वीडियो स्किप कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने पेमेंट यहाँ पर कर दिया है तो यहाँ पर देखिए एक जीमेल भी आपके मेल पर आ जाएगा, जीमेल पर। तो यहाँ पर देखिए thank you for your order, यहाँ पर हमने जो है परचेस कर लिया है और टोटल जो है यहाँ पर ऑर्डर टोटल जो है प्राइस आप देख सकते हैं ninety five point फिफ्टी एट रुपये जो है यहाँ पर पूरा हमारा जो है चार्जेस लगा हुआ है इसे बाय करने में। तो इस तरह से दोस्तों हमने इसे परचेस कर लिया है। अब यहाँ पर व्यू रिपोर्ट पर क्लिक कर सकते हैं आप। देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर ये व्यू रिपोर्ट जो है इसका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब चलिए मैं यहाँ पर बैक कर लेता हूँ, अपने अकाउंट पर जाता हूँ। यहाँ पर अकाउंट पर मैंने क्लिक किया, इसके बाद माय प्रोडक्ट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने माय प्रोडक्ट पर क्लिक कर लिया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से वेरीफाई और ईमेल एड्रेस टू यहाँ पर जो है वेरीफाई करने को बोल रहा है। चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है मेरा ईमेल वेरीफाई नहीं हुआ था, इसीलिए प्रॉब्लम हो रहा था। यहाँ पर मैंने ईमेल जो है अपना वेरीफाई कर लिया है। तो यहाँ पर my domain view my domain पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर ये कुछ पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। तो अब आप यहाँ से जो है डीएनएस नाम जो है सर्वर यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को देख करके आप बहुत ही आसानी से अपने लिए Godaddy से एक Domain purchase कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सस्ते दामों में। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की वीडियो हर रोज़ इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ ताकि आपको इन सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।